दोस्तों अनियमित पीरियद्स के कारण अक्सर महिलाएं परेशान रहती है अंद्रूनी समस्या के अलावा उनके मन में ये भी दर रहता है कि कहीं पीरियद्स गलत समय में न जाएं खास कर जब वे बाहर या किसी ऐसी जगह पर होती हैं जहां सुविधा प्राप्त करना मुश्किल होता है अनियमिद्स पीरियद्स चक्र के कारण कई महिलाओं या किशोरियों में वजन धटने, स्वास्थय समस्याएं और लाइफ अस्टाइल संतुलन बिगडने का दर रहता है इसके अलावा मानसिक स्टर पर भी कई दिक्कत आती है जैसे चिर्चिर्पन, मूट, स्विंग और तनाव होना इसके अलावा उनकी कार्यक्षमता भी प्रभावित होती है इन तमाम परेशानियों से चुटकारा पीने के लिए आप पपीता का सेवन कर सकते हैं पपीता में कई पोशक तत्व पाए जाते हैं जिसकी मदद से आपके पीरियद समय पर आ सकते हैं साथ ही यह आपकी सेहत के लिए भी काफी फायदे मंद होता है गर्मी के दिनों में यह आपका मूड रिफ्रेश कर सकता है और शरीर को हाइडरेट रखने में भी मददगार साबित हो सकता है साथ ही यह स्किन की परेशानियों में भी काफी उपयोगी साबित हो सकता है आप इसका सेवन भी कर सकते हैं या चेहरे पर इस्तिमाल करके भी दाग धबों से छुटकारा पा सकते हैं पपीता खाने से पीरियद्स जल्दी या समय पर आ सकते हैं इसे आप घरेलू उपचार के तौर पर शामिल कर सकते हैं इसके लिए कच्चा पपीता ज्यादा फायदे मंद होता है दरसल इसमें पाया जाने वाले लेटेक्स गर्भाशे में संकुचन को उत्तेजित करता है और पीरियद्स समय पर आने के लिए प्रेरित करने में मदद कर सकता है इसके अलावा इसमें पाये जाने वाले विटामिन C और विटामिने आपको स्वस्थ रहने में मदद करता है इससे आपका इम्यून सिस्टम मजबूत होता है ताकि आपके शरीव की अंद्रूनी गतिविदिया सुचारू रूप से काम कर सके इसके अलावा पापीता में मेगनीशियम, केल्सियम, कोटेशियम और फोलीड पाया जाता है जो हरिदय और हडियों के लिए भी काफी लाबकारी हो सकता है यह तनाव को कम करने में भी फायदे मंद होता है पीरियद्स में पपीता का सेवन करने के लिए आपका अच्छा या पका पपीता भी खा सकते हैं सही पीरियद्स चक्र के लिए एक कप पपीता कटा हुआ खा सकते हैं या इसका जूस एक गिलास पी सकते हैं ऐसा माना जाता है कि पपीता की हीटिंग बून की वज़े से भी पीरियद्स समय पर आ सकते हैं तो आप पूरे दिन में एक बार पपीता का सेवन जरूर करें अगर आपको किसी अन्य प्रकार की समस्या भी है तो आप अपने डॉक्टर से जरूर समपर्ट करें ताकि आपको किसी तरह की समस्या न हो अगर आपके पीरियद्स लंबे समय तक चलते हैं तो आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना चाहिए पीरियद्स अगर लंबे समय तक रहते हैं तो आपको आयरन या पोटेशियम से भरपूर खाद्य पदार्थ का सेवन करना चाहिए इस दोरान अधिक से अधिक मात्रा में पानी पिए और खुद को हाइडरेट रखें इसके अलावा आप शहद और दालचीनी का भी सेवन कर सकते हैं इससे दर्द और एठन से भी राहत मिल सकती है पीरियद्स के दोरान उचित दाइट लें और खाना स्किप करने की कोशिश न करें इससे कमजोरी हो सकती है इसके अलावा अगर आप जिम या एक्सरसाइज करते हैं शरीर को भर पूर आराम देने की कोशिश करें और मूट को हल्का करने वाली एक्टिविटी भी कर सकते हैं